आजकल जो हमारे किसान हैं, वो सारे लोग रासायनिक खाद का ज़्यादा उपयोग कर रहे हैं। उस रासायनिक खाद का उपयोग करने से किसानों के बहुत सारी बीमारियों को सामना करना पड़ रहा है, जैसे कि कैंसर की है, पथरी की है, हृदय रोग हैं और शुगर है, डायबिटीज़ है, अपना जी इन सारी बीमारियों का रोगों से ग्रसित रह रहे हैं। उसके उन लोगों से निजात पाने के लिए हमने जैविक खाद का प्रशिक्षण अपने किसान भाइयों को दिया, किसान बहनों और भाइयों को दिया है, जो जैविक खाद जो कैसे बनाई जाती है और इसका क्या फ़ायदा होता है, उसके लिए हमने उनको प्रशिक्षण दिया। प्रशिक्षण में बताया गया कि जैविक खाद का उपयोग करने से एक तो लागत कम आती है। अगर आप रासायनिक खाद का उपयोग करेंगे तो यूरिया भी लेके आएंगे पंद्रह सौ का, डाई का खट्टा लेके आएंगे, लगभग दो हज़ार का खर्चा आता है। और ये रासायनिक खाद का अगर उपयोग करने में फ्री में ही हो जाता है, मात्र केवल अस्सी और दो सौ दो सौ रुपये के बीच में ही केवल खर्चा आता है। उसको बनाने के लिए विधि हमने बताई है। क्या विधि है उसमें? हमें सबसे पहले तो लेना पड़ता है गाय का मूत्र, फिर उसके बाद में लेना पड़ता है हमें गाय का गोबर। इन दोनों को मिश्रण को मिलाने के बाद में उसमें डाला जाता है। अगर 10 किलो गाय का मूत्र है, 10 किलो गाय का गोबर है, तो उसमें एक किलो बेसन मिलाया जाता है और उसी के साथ ही हमको एक किलो गुड़ मिलाया जाता है और मेड़ की मिट्टी ली जाती है एक मुट्ठी केवल। ये लेने के बाद, ये लेने के बाद में इसको हम छांवदार जगह में रख देते हैं। मिलाने के बाद में इसको पर डे कंटिन्यू चलाया जाता है। चलाने के बाद में सात दिन बाद इसको सात दिन बाद हमारा जो जैविक खाद बन करके तैयार हो जाती है। जैसे कि आप जैविक खाद सात दिन के बाद में तैयार हो जाती है, तो हमने ये किसानों को देने के लिए हमने ये जैव जीवामृत के नाम से खाद तैयार हमारी हो गई है। ये हमने पाँच पाँच लीटर की कट्टियाँ बनाई हैं, जो प्रत्येक गांव में जो हमारे किसान हैं उन सबको दी जाएगी।
तो ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए आप बने रहिए kisan tak के साथ।